Welcome to computer teaching career by Rakhi Chaubey. इस वीडियो में अब से हम लोग EMRS के लिए Pedagogy का सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें रोज आपको टेन टू फिफ्टीन टॉप के MCQs मिल जाएंगे और सारे Previous Year में आए हुए हैं, मतलब लाइक कि किसी न किसी Teaching Exam में ये पूछे हुए क्वेश्चन हैं, उनको डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो रोज ten to fifteen question sufficient है हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग हम लोग प्रैक्टिस कर लेंगे। बाकी आप लोगों का जो भी सब्जेक्ट पेपर है उसका आप लोग प्रिपरेशन स्टार्ट रखिए। Okay, so let's start. Question number one, education of children with special needs should be provided. ये CTET two thousand eleven में पूछा गया है। लाइक कि uh, जो वैसे बच्चे जिसको स्पेशल नीड्स की ज़रूरत है, ठीक है, लाइक ये सारे क्वेश्चन जो है ना वो हम लोग इंक्लूसिव एजुकेशन से प्रैक्टिस करेंगे। तो इंक्लूसिव एजुकेशन में होता ही है कि जो स्पेशल नीड्स वाले बच्चे हैं, डिसेबल्ड बच्चे हैं, जिनको स्पेशल फैसिलिटीज़ की ज़रूरत है, वैसे बच्चे ही इसमें आते हैं। ठीक है, तो ये यही कह रहा है आपसे कि वैसे बच्चों लाइक कि एजुकेशन ऑफ चिल्ड्रन विथ वैसे बच्चों का एजुकेशन की बात कर रहा है जिसको स्पेशल नीड्स की विशेष आवश्यकता की ज़रूरत है, उसको कैसे हम लोगों को एजुकेशन देना चाहिए। तो कैसे देना चाहिए, करेक्ट ऑप्शन इसका हो जाएगा यहाँ पे along with other normal children, मतलब वैसे बच्चों के साथ आपको बैठा के पढ़ाना है, उनके साथ एक इक्वालिटी वाली बिहेवियर करनी है ताकि उनका भी जो है एक डेवलपमेंट अच्छे से हो पाए। तो option A is right here. Okay, यहाँ पे ऑप्शन ए राइट है। Question number two, a student of five grade with visual deficiency should be. मान लीजिए कोई फिफ्थ क्लास का बच्चा है और आ, उसकी जो विजुअलिटी है, मतलब आंखों की जो लाइक रोशनी आप कह लीजिए, वो क्या है, कम है थोड़ी या फिर नहीं दिख रहा है उसको, आप ऐसा मान सकते हैं। तो इसके साथ आप क्या करोगे, मतलब उसको कैसे पढ़ाओगे आप, उसके साथ कैसे ट्रीट करोगे। तो करेक्ट ऑप्शन जो है वो क्या है, treated normally in the classroom and provided support through audio CDs. मान लीजिए वो बच्चा विजुअल मतलब उसके लिए विजिबिलिटी कम है, वो नहीं देख पा रहा है, तो उसको नॉर्मल स्टूडेंट की तरह ही ट्रीट करेंगे हमेशा और उसको प्रोवाइड जितने भी उसकी सपोर्ट की ज़रूरत होती है वैसा सपोर्ट करेंगे, ऑडियो लेक्चर्स के थ्रू उसको, ऑडियो के थ्रू उसको समझाने की कोशिश करेंगे। ओके, ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट है। Next question, a provision for education for the children with disabilities can be done through. जो विकलांग बच्चे होते हैं, मान लीजिए जो स्पेशल नीड्स वाले बच्चे हैं, उनको आपको शिक्षा देना है तो कौन से मीडियम के थ्रू हम लोग उस बच्चे को पढ़ाएंगे, किसके अंदर ये आता है, तो किसके अंदर ये चीज़ें आता है, इंक्लूसिव एजुकेशन के थ्रू। ओके, समावेशी शिक्षा, ऑप्शन ए यहाँ पे राइट है। Question number four, child belonging to weaker section. देखिए यहाँ पे, हाँ ये पूछ ही रहा है वीकर सेक्शन का मतलब क्या होता है यहाँ पे, लाइक कि वीकर सेक्शन कैसे कहते हैं, वैसे बच्चे जो, देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे ये होगा, a child belonging to such parents, वैसे बच्चे जो वैसे पेरेंट्स के वैसे फैमिली से बिलोंग करते हैं जिनका जो एनुअल इनकम है, ठीक है, उनके पेरेंट्स का एनुअल इनकम क्या है, कम है, लाइक कि मिनिमम जो उसका एक गवर्नमेंट की साइड से जो लिमिट सेट किया गया है उससे भी नीचे आते हैं, कहते हैं गरीबी रेखा के नीचे वो है लाइक बीपीएल में, तो वैसे बच्चे को क्या कहते हैं हम लोग, वीकर सेक्शन वाले बच्चे। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट है। ओके, नेक्स्ट है और student of grade five with visual deficiency should be, oh set, अभी ये क्वेश्चन हमने किया था, सॉरी रिपीट हो गया। तो इसको क्या करेंगे, ट्रीट करना है आपको नॉर्मली क्लासरूम में और प्रोवाइड करना है लाइक उसको सपोर्ट देना है आपको ऑडियो सीडी के थ्रू। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट है। ओके, नेक्स्ट है why should students play games in school, मतलब बच्चों को स्कूल में गेम्स क्यों खेलना चाहिए, क्यों खेलना चाहिए? It develops cooperation and physical balance. ये क्या करता है बच्चों के अंदर लाइक अगर टीम वाला गेम खेलना है तो एक कॉपरेशन की फीलिंग आती है, कैसे लीड करना है, कैसे दस लोगों के बीच उसे खेलना है, कैसे लाइक एक कॉपरेशन, कैसे कॉपरेट करना है एक दूसरे को ताकि हम लोग एक आउटपुट तक पहुंच पाए और फिजिकली भी उस, वो फिट रहता है, फिजिकली भी बैलेंस्ड हो रहा है हमारा बॉडी। तो ऑप्शन डी यहाँ पे क्या है, राइट है। Okay, move to next. You have been told to accommodate two mentally retarded children in your class. You will, आप क्या करोगे यदि अगर आपको क्या कहा जा रहा है कि क्लास में दो मानसिक रूप से मंद बच्चे हैं, मतलब डल बच्चे हैं, डल स्टूडेंट हैं, तो उसको आपको एकोमोडेट करना, लाइक क्लास में रखना है, पढ़ाना, उसके साथ डील करना है, तो आप उस टाइम क्या करोगे, क्या करेंगे हम लोग? Learn techniques to teach such student. Definitely उस टाइम ऐसा नहीं कि हम लोग मना करेंगे नहीं ऐसे बच्चे को नहीं रख सकते, आपको क्या करना होगा, हमें ऐसे टेक्निक्स को सीखने होंगे जिसके थ्रू हम लोग उस बच्चे के साथ डील कर पाए। तो ऑप्शन सी यहाँ पे क्या है, राइट है। Okay, move to next. Which article enjoins that all minorities, whether based on religion or language, shall have the right to establish and administer education institutions of their choice? कौन सा ऐसा आर्टिकल है जिसके तहत क्या पास हुआ है, कौन सा ऐसा अनुच्छेद है जिसमें यह कहा गया कि जितने भी जो अल्पसंख्यक लोग हैं, मतलब माइनॉरिटी के लोग हैं, वेदर आप उसको रिलीजियन पे एक धर्म के उस कम धर्म के लेवल पे आप कंपैरिजन कर लो या फिर लैंग्वेज के अकॉर्डिंग कर लो, तो उनको भी राइट है कि वो एजुकेशन के लिए अपना इंस्टीट्यूशन अपने चॉइस के अकॉर्डिंग चूज कर सके। तो कौन सा आर्टिकल है, आर्टिकल 29(2), ये देखिए ऑप्शन बी क्या है यहाँ पे राइट है, अनुच्छेद 29(2 के अंतर्गत ये आता है। ठीक है, नेक्स्ट है it is the duty of mankind to give the best to the children. ये क्या है, ड्यूटी है मानवता का, लाइक हर एक इंसान का ये ड्यूटी है कि बच्चों को क्या करे, वो हमेशा सर्वश्रेष्ठ आ, मतलब जनरली करते भी हैं पेरेंट्स, हमेशा क्या करते हैं अपने बच्चों को अपने साइड से बेस्ट ही देते हैं। एज अ टीचर आपको भी अपने स्टूडेंट को बेस्ट ही देना है। तो यूएनओ ने जे इसे मतलब यूएनओ ने इसे लाइक घोषित किया था, तो वो कब घोषित किया, कब डिक्लेयर किया था, कौन से डेट को, तो कौन से डेट को डिक्लेयर किया गया था, नवंबर ट्वेंटी नाइनटीन फिफ्टी नाइन को, ठीक है। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट है, ओके, ऑप्शन डी यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट है expansion of RTE is, RTE का फुल फॉर्म क्या है, एक तरह से ये पूछ रहा है ये। तो आरटीई का फुल फॉर्म जो है ये क्या है, right of children to free and compulsory education, ठीक है। हर एक बच्चों को क्या है, मुफ्त है और अनिवार्य है शिक्षा का अधिकार। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट है, ये फुल फॉर्म है। ये इंक्लूसिव एजुकेशन से कुछ क्वेश्चन थे टॉप के। बाकी ये सीरीज अभी कंटिन्यू चलेगा टिल जब तक कि हमारा एग्जाम ना हो जाए, तो रोज आप लोग एटलीस्ट टेन टू फिफ्टीन क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लीजिएगा, रिवीजन कर लीजिएगा। Okay, thank you.